जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके सभी Competitive Exams जैसे कि Indian Army, Indian Navy, Indian Air Force, SSC GD और स्टेट्स पुलिस एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे। तो दोस्तों, केवल 15 क्वेश्चन हैं, 6 से 7 मिनट की वीडियो होगी, लेकिन ये वीडियो आपके बहुत काम की है, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले है दोस्तों हमारा question number 1, Jim Corbett National Park is located in. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 1 है जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी उत्तराखंड। तो दोस्तों जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान जो है वो उत्तराखंड के नैनीताल डिस्ट्रिक्ट के रामनगर इलाके में स्थित है। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन सी आपका एकदम करेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, question number 2। Question number 2 है हमारा, Gandhi Sagar dam is located on which river? Gandhi Sagar बांध किस नदी पर स्थित है? ऑप्शंस आपके सामने हैं दोस्तों, गंडक नदी, गोदावरी नदी, गोमती नदी और चंबल नदी। तो दोस्तों गांधी सागर जो बांध है वो चंबल नदी पर स्थित है। तो option D question number 2 का सही आंसर है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, question number 3, sorry question number 3। Question number 3 है हमारा, where is Bhabha atomic research centre located? Bhabha परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? ऑप्शंस हैं दोस्तों कोलकाता, ट्राम्बे, बेंगलोर और पोखरण। तो दोस्तों भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र जो है वो है दोस्तों ट्राम्बे, मुंबई, महाराष्ट्र। यानी कि ट्राम्बे में ये स्थित है। और ट्राम्बे कहाँ पर आता है? मुंबई में आता है। और मुंबई किस में है? महाराष्ट्र में। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन बी आपका एकदम करेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, question number 4। Question number 4 है हमारा, which is the highest plateau in India? Bharat का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तो दोस्तों दक्कन का पठार जो है वो भारत का सबसे ऊंचा पठार है। तो ऑप्शन बी क्वेश्चन नंबर 4 का एकदम सही आंसर है। दोस्तों चाहे आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे दोस्तों डिफेंस का कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो या फिर सिविल का, जैसे कि रेलवे, ग्रुप डी वगैरह का, उन सभी के लिए भी ये क्वेश्चन जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, question number 5।
रबड़ के वल्कनाइजेशन के लिए क्या मिलाया जाता है? तो दोस्तों रबर में वल्कनाइजेशन के लिए क्या मिलाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए सल्फर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, question number six. Question number six है हमारा, राष्ट्रीय खेल दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों आपको ये जानने से पहले एक चीज और जानना जरूरी है कि राष्ट्रीय खेल दिवस किसके जन्म दिवस पर मनाया जाता है। तो दोस्तों आपने सुना होगा हॉकी के जादूगर, और हॉकी के जादूगर के नाम से प्रसिद्ध हैं मेजर ध्यानचंद। ठीक है, तो मेजर ध्यानचंद का दोस्तों जिस दिन बर्थडे यानी कि जन्म दिवस होता है उसी दिन राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। तो दोस्तों मेजर ध्यानचंद का जो बर्थडे होता है, जन्म दिवस होता है, वो होता है प्रत्येक बगर प्रत्येक वर्ष उनतीस अगस्त के लिए। तो इसीलिए दोस्तों हर साल उनतीस अगस्त के लिए जो है वो राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। तो option B question number six का करेक्ट आंसर है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, question number seven, GST stands for. GST का पूर्ण रूप क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं दोस्तों। तो जीएसटी का जो फुल फॉर्म होती है दोस्तों वो होती है गुड्स एंड सर्विस टैक्स। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है हमारा question number eight, English Channel तैरकर पार करने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? ऑप्शंस आपके सामने हैं दोस्तों, मीराबाई चानू, शिखा टंडन, सानिया मिर्जा और आरती शाह। तो दोस्तों इंग्लिश चैनल तैरकर पार करने वाली प्रथम भारतीय महिला हैं आरती शाह। तो option D question number eight का सही आंसर है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम, क्वेश्चन नंबर नाइन। नौ नंबर क्वेश्चन है हमारा, पत्तियों में उपस्थित हरे रंग द्रव्य को क्या कहते हैं? The green pigment present in leaves is called. तो दोस्तों पत्तियों का जो हरा रंग होता है वो किसके कारण होता है? क्लोरोफिल के कारण। ठीक है, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर क्या होगा आपका? Option C chlorophyll. अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर दस। दस नंबर क्वेश्चन है, the river Narmada rises in Madhya Pradesh from. Narmada नदी मध्य प्रदेश में कहाँ से निकलती है? तो नर्मदा नदी जो है दोस्तों वो अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है, यानी कि अमरकंटक हिल्स। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का जो है वो सही आंसर होगा। चलिए अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर इलेवन। और क्वेश्चन नंबर इलेवन है, who is called the iron man of India. Bharat का लौह पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है या फिर भारत का लौह पुरुष किसे कहा जाता है? तो दोस्तों वल्लभ भाई पटेल के लिए भारत का लौह पुरुष कहा जाता है। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व।
सूर्य के चारों तरफ किसी ग्रह के रास्ते को क्या कहा जाता है? What name is given to the path of a planet around the sun? तो दोस्तों सूर्य के चारों तरफ किसी ग्रह के रास्ते के लिए हम कहते हैं ऑर्बिट। तो यहाँ पर ऑप्शन डी आपका सही आंसर है। अगले क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन। थर्टीन नंबर क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर वीडियो आपको पसंद आए तो दोस्तों के साथ में शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है अभी तक तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, क्योंकि मैं आपके सभी Competitive Exams को ध्यान में रखते हुए वो क्वेश्चन सेलेक्ट करता हूं जो कि आपके एग्जाम में काफ़ी बार रिपीट हो चुके होते हैं। ठीक है, चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। यदि किसी रोगी के शरीर का तापमान 40 डिग्री सेल्सियस हो तो फ़ारेनहाइट स्केल में उसका तापमान क्या होगा? ठीक है, If the temperature of a patient is 40 degree Celsius then what will be his temperature on Fahrenheit scale? तो दोस्तों यदि किसी रोगी के शरीर का तापमान 40 डिग्री सेल्सियस है तो फ़ारेनहाइट में जो उसका तापमान होगा वो होगा 104 डिग्री फ़ारेनहाइट। ठीक है, तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 14। हीमोग्लोबिन का मुख्य घटक है। तो हीमोग्लोबिन का दोस्तों मुख्य घटक कौन सा है? आयरन यानी कि लोहा। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 15, हु डिस्कवर्ड ग्रेविटी? गुरुत्वाकर्षण की खोज किसने की? तो दोस्तों गुरुत्वाकर्षण की खोज की थी न्यूटन ने। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। दोस्तों 15 क्वेश्चन थे इस वीडियो में जो कि हम आपको कंप्लीट करा चुके हैं। अब मैं आपको इसकी आंसर की दिखा देता हूं और एक चीज़ आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको कुछ नहीं करना है, केवल हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना है। इस वीडियो में लिंक मैं इसके दे दूंगा, वहां से जाके आप डेली बेसिस पे हमारे चैनल से वैल्यूएबल पीडीएफ जो है बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। और ये दोस्तों मेरा whatsapp No है 8272029919। अगर आपके पास में दोस्तों कोई भी क्वेरी है, आप कुछ, आप कुछ मुझसे पूछना चाहते हैं तो इस नंबर पर आप मुझे व्हाट्सअप करके अपने जो सवाल हैं उसको भेज सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन प्रेस जरूर कर लें। तो कल फिर मिलेंगे इसी समय एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।